हेलो दोस्तों, मेरा नाम है rajni bansal और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ high school english grammar and composition by Wren and Martin. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ये बुक बहुत ही ऑथेंटिक है और सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इससे सीधे ही प्रश्न पूछे जाते हैं। इस बुक को पढ़ने से आपको न केवल english grammar के कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, बल्कि इसके साथ-साथ आपको सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को फाइट करने में भी मदद मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं high school english grammar and composition. इस बुक में दो पार्ट हैं, एक तो grammar का पार्ट है और सेकंड पार्ट है वो कंपोजिशन का है। जो इसका फर्स्ट पार्ट है grammar, उसमें 43 चैप्टर्स गिवन हैं और जो इसका सेकंड पार्ट है कंपोजिशन का, वो फर्दर 4 पार्ट्स में डिवाइडेड है। इसका जो फर्स्ट पार्ट है इसमें analysis, transformation and synthesis of sentences बताया गया है कि हमें, हम किसी भी sentence को किस किस बेसिस पे एनालाइज करते हैं, उनको कैसे हम चेंज कर सकते हैं दूसरे टाइप के sentences में और उनको कैसे सिंथेसाइज कर सकते हैं। इसके साथ ही जो इसका सेकंड पार्ट है उसमें हमें करेक्ट यूसेज बताया है, यानी कि जो correct usage of parts of speech है, नाउन, प्रोनाउन, वर्ब्स, एडवर्ब्स, इन सबको हम अच्छे से सही इनका यूज़ कैसे कर सकते हैं। जो थर्ड पार्ट है वो स्ट्रक्चर्स का है, यानी वर्ब पैटर्न्स का, जो sentences होते हैं उनको कितने कितने तरीके से हम लोग फॉर्म कर सकते हैं। Sentence structure हमें इस थर्ड पार्ट में समझाया गया है। इसके बाद जो इसका लास्ट पार्ट है वो है रिटन कॉम्पोजिशन। इसमें हमें राइटिंग स्किल्स को इम्प्रूव करने की सारी टेक्निक्स बताई गई हैं कि हमें लेटर राइटिंग, स्टोरी राइटिंग ये कैसे करना होता है, ऐसे राइटिंग है, ऑटोबायोग्राफीज कैसे लिखते हैं, डायलॉग राइटिंग कैसे करते हैं और जो पोइट्री का अप्रिसिएशन होता है वो करते हुए हमें किन किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। ये सारी बातें डिटेल में हमें यहाँ पे बताई गई हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट चैप्टर जो कि है द sentence. जो फर्स्ट चैप्टर है द sentence, इसमें हमें sentence के बारे में बताया गया है कि sentence क्या होता है, कितने प्रकार का होता है। तो sentence क्या होता है आइए जानते हैं। When we speak और राइट वी यूज़ वर्ड्स। जब भी हम कुछ भी बोलते हैं या कुछ भी लिखते हैं तो वो हम वर्ड्स की हेल्प से ही लिखते हैं, शब्दों की मदद से ही लिखते हैं। बिना शब्दों के ना तो हम कुछ बोल सकते हैं ना हम लिख सकते हैं। We generally use these words in groups as little Jack Horner sat in a corner. और इन वर्ड्स का हम लोग अलग-अलग यूज़ नहीं करते, जब हम बोलते हैं तो इनको ग्रुप्स में यूज़ करते हैं। जैसे ये एक sentence गिवन है, little Jack Horner sat in a corner. A group of words like this which makes complete sense is called a sentence. और कोई भी ऐसा ग्रुप ऑफ वर्ड्स जिसका कोई कंप्लीट मीनिंग निकलता है, जिसका कोई मतलब निकलता है, वो उसे ही हम sentence बोलेंगे। यदि हम कुछ भी बोल देते हैं और, और तो वो sentence नहीं कहलाएगा। मान लो हमने बा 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 बोल दिया, लेकिन ये कोई sentence नहीं है। इसका एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए हमारे पास ये sentence है, ही इज़ अ बॉय। मान लीजिए ये sentence है, तो ये तो हमारा sentence हो गया, इसका एक मीनिंग है, ही इज़ अ बॉय, वह एक लड़का है। लेकिन मान लीजिए हम लिखे ऐसे, बॉय इज़ ही अ, ये लिखते हैं तो ये sentence बनता है क्या? ये sentence नहीं है, बॉय इज़ ही अ। क्यों नहीं है ये sentence? क्योंकि इसके अंदर वर्ड्स तो हैं लेकिन इसका कोई भी मीनिंग नहीं निकल रहा है। बॉय इज़ ही अ, इसका कोई भी मीनिंग नहीं है, इसलिए एक sentence नहीं है। तो आइए अब आगे चलते हैं काइंड्स ऑफ sentences, कि sentences कितनी कितनी तरह के होते हैं। Sentences are of four kinds. Sentences चार तरह के होते हैं। Number one, those which make statements और असर्शंस, जिनमें कोई बात कही गई होती है या फिर बताई गई होती है, स्टेटमेंट्स होती हैं या फिर असर्शंस होते हैं। जैसे Humpty Dumpty sat on a wall, ये एक sentence हो गया कि हम्प्टी डम्प्टी एक वॉल के ऊपर बैठे हुए थे। या फिर कोई भी sentence जिसमें कोई भी बात बताई गई हो, he is a boy, he is going to school, I am going to market, ये सारे क्या है? सिंपल sentences हैं। ये सारे क्या है? असर्शंस हैं, स्टेटमेंट्स हैं। इनमें किसी बात का वर्णन किया गया है, किसी के बारे में कोई बात बताई गई है। Number two, those which ask questions, जिनमें कोई ना कोई क्वेश्चन, कोई प्रश्न पूछा जाता है। जैसे वेयर डू यू लिव, आप कहाँ रहते हैं। वेयर आर यू गोइंग, आप कहाँ जा रहे हैं। व्हाट डू यू डू, आप क्या करते हैं। Number three, those which express commands, requests और एंट्रीटीज। और तीसरे टाइप के sentences वो होते हैं जिनमें कोई कमांड यानी ऑर्डर किया जाता है या फिर कोई रिक्वेस्ट की जाती है। दोस्तों, एंट्रीटीज और रिक्वेस्ट का सेम ही मीनिंग है, जिनमें हम कोई रिक्वेस्ट करते हैं, किसी से कोई प्रार्थना करते हैं कि प्लीज़ आप ऐसा मत करो, प्लीज़ यहाँ मत जाओ। जैसे बी क्वाइट, ये क्या है? ये एक ऑर्डर है, चुप रहो। बी क्वाइट, सिट डाउन, जिस give me a glass of water, ये सब क्या है? कमांड्स हैं। और जब हम रिक्वेस्ट करते हैं तो वो किस फॉर्म में करते हैं? जैसे यहाँ गिवन है, हैव मर्सी अपॉन अस, हम पे दया करो, प्लीज़ हेल्प मी, प्लीज़ मेरी मदद करो, तो ये क्या है? ये रिक्वेस्ट है। Number four, those which express strong feelings. चौथे sentences वो होते हैं जिनमें स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स उभर के सामने आती है, जिन फीलिंग्स को, जो फीलिंग्स हमारे मन में एकदम से बाहर आती हैं हमारे मन से, जिनको हम लोग रोक नहीं पाते, सप्रेस नहीं कर पाते। जैसे how cold the night is, मान लो हम कहीं बाहर गए हैं और एकदम से हमें अचानक सर्दी लगती है तो हम क्या बोलते हैं? कितनी ठंडी रात है, how cold the night is. या फिर व्हाट अ शेम, किसी ने कोई बहुत ही गलत काम कर दिया तो हम, हमारे मुंह से क्या निकलता है? कितने शर्म की बात है, व्हाट अ शेम। अब इसमें एक बात और ध्यान रखने की है कि जो स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स वाले sentences होते हैं उसमें लास्ट में साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन आता है। साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन क्या होता है? जैसे हमने ये वन बनाया यहाँ पे और सॉरी, जैसे हमने यहाँ पे एक वन बनाया है और उसके नीचे डॉट लगा दी, तो ये क्या बन गया? साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन, क्योंकि इसमें हम एक्सक्लेम कर रहे हैं, कुछ भी बात एकदम से अचानक से बाहर निकाल, निकाल रहे हैं हमारे मन से, तो ये क्या हुआ? एक्सक्लेम, एक्सक्लेमेशन, ठीक है। और इसी प्रकार जिनमें हम क्वेश्चन पूछते हैं उन sentences के लास्ट में आता है क्वेश्चन मार्क, जिसका ये वाला साइन होता है, इसके नीचे भी डॉट होती है। ये क्वेश्चन मार्क का साइन है और जो पहले मैंने बताया आपको वो है एक्सक्लेमेशन का साइन। अब आगे देखते हैं कि इन सारे sentences के नाम क्या-क्या होते हैं। आपको और बहुत सी बुक्स में अलग-अलग तरीके के नाम और मिल जाएंगे, लेकिन वो सब इन्हीं sentences से मिलके बनते हैं। असली में तो sentences के ये चार ही प्रकार होते हैं, इन्हीं को आगे जाके लोग डिवाइड कर देते हैं। अलग-अलग ग्रामेरियंस ने उनको डिवाइड किया है, लेकिन जो ये चार तरह के sentences हैं ये सर्वविदित हैं, सर्वमान्य हैं। आगे देखते हैं। A sentence that makes a statement or assertion is called a declarative or assertive sentence. जो हमने फर्स्ट टाइप का sentence किया है जिसमें हम लोग कोई भी किसी बात का वर्णन करते हैं, कोई घटना बताते हैं, कोई भी बात बताते हैं, दो लोग आपस में बात कर रहे हैं तो भी कोई भी सिंपल बात है, तो वो सब क्या है? डिक्लेरेटिव sentences या फिर असर्टिव sentences की श्रेणी में आते हैं। Number two, those which ask question, जिनमें क्वेश्चन पूछा जाता है, तो a sentence that ask a question is called an interrogative sentence. उसको हम इंटेरोगेटिव sentences बोलते हैं उन्हें। क्यों? क्योंकि उनके अंदर हम इंटेरोगेट कर रहे हैं, कुछ जानने की इच्छा कर रहे हैं, कुछ प्रश्न पूछ रहे हैं, इंटेरोगेट कर रहे हैं। जैसे पुलिस भी इंटेरोगेट करती है कल्प्रिट से। Next is a sentence that expresses a command और entreaty is called an imperative sentence. जिनमें हम कोई कमांड कर रहे हैं, कोई ऑर्डर दे रहे हैं किसी को, या फिर कुछ रिक्वेस्ट कर रहे हैं, तो वो क्या हुए? हमारे imperative sentences. Next is a sentence that expresses strong feeling is called an exclamatory sentence. और ऐसे sentences जिनमें स्ट्रॉन्ग फीलिंग हमारी बाहर आती है निकल के, वो सब क्या होते हैं? एक्सक्लेमेटरी sentences. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मेरे ख्याल से आपको ये सब समझ आ गया होगा आज का चैप्टर। कल हम इसका नेक्स्ट चैप्टर करेंगे। I hope you would like my video. Please like, comment and share my video, and please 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 do subscribe my channel. Thank you, bye bye.